स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल में। आज हम चैप्टर वन integers उसकी एक्सरसाइज 1.3 सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन है find each of the following products. Product का मतलब है हमें यहाँ पर मल्टीप्लाई करना है। और देखो मल्टीप्लाई में यहाँ पर माइनस का भी साइन आया है तो हमें प्रॉपर्टीज़ का ध्यान रखना है। प्रॉपर्टीज़ जैसे माइनस और माइनस की जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर पॉजिटिव में आएगा, और प्लस और माइनस की मल्टीप्लाई करते हैं तो माइनस में आएगा आंसर, और माइनस और प्लस की मल्टीप्लाई करते हैं तो भी माइनस में आएगा, प्लस और प्लस की मल्टीप्लाई करते हैं तो प्लस में आएगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए थ्री मल्टीप्लाई माइनस वन, यहाँ पर एक प्लस है और एक माइनस है, दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे, आंसर क्या आ जाएगा minus three. Minus one and two twenty five, यहाँ पर भी एक माइनस है एक प्लस है तो आंसर क्या आ जाएगा minus two hundred twenty five. C part है minus twenty one multiply minus thirty, twenty one को थर्टी से मल्टीप्लाई करना है और माइनस और माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो ट्वेंटी वन को थर्टी से मल्टीप्लाई करेंगे six hundred thirty. D part है माइनस थ्री हंड्रेड सिक्सटीन को माइनस वन से मल्टीप्लाई करना है, यहाँ पर भी माइनस और माइनस की मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा प्लस। थ्री हंड्रेड सिक्सटीन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री हंड्रेड सिक्सटीन ही आएगा। ई पार्ट है minus fifteen multiply zero multiply minus eighteen, minus fifteen को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा जीरो मल्टीप्लाई माइनस एटीन। अब जीरो को माइनस एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो भी क्या आ जाएगा जीरो। एफ पार्ट है minus twelve multiply minus eleven multiply ten. अब यहाँ देखिए minus twelve and minus eleven, minus minus plus हो जाएगा, और ट्वेल्व की और इलेवन की मल्टीप्लाई क्या आ जाएगी वन हंड्रेड थर्टी टू, प्लस का साइन आएगा मल्टीप्लाई में टेन। अब वन थर्टी टू को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आंसर आ जाएगा one three two zero. G part है nine multiply minus three multiply minus six, यहाँ हमें नाइन माइनस थ्री और माइनस सिक्स को मल्टीप्लाई करना है। सबसे पहले नाइन और माइनस थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, साइन माइनस का आएगा क्योंकि एक प्लस और एक माइनस है तो माइनस का साइन आएगा, मल्टीप्लाई माइनस सिक्स। अब ट्वेंटी सेवन और सिक्स की मल्टीप्लाई करनी है, साइन कौन सा आएगा प्लस का साइन आएगा क्योंकि माइनस और माइनस की जब मल्टीप्लाई होगी तो प्लस आ जाएगा one hundred sixty two. H part है minus eighteen multiply minus five multiply minus four, यहाँ एटीन फाइव और फोर की मल्टीप्लाई करना, तीनों के साथ माइनस का साइन है, एटीन फाइव जा नाइन्टी। अब यहाँ देखो माइनस और माइनस की मल्टीप्लाई हुई तो प्लस का साइन आ जाएगा, ninety multiply minus four, ninety और माइनस फोर की मल्टीप्लाई होगी माइनस थ्री सिक्सटी, यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है तो आंसर में माइनस का साइन आ जाएगा।
आई पार्ट है minus one multiply minus two multiply minus three और मल्टीप्लाई फोर, इन सभी की मल्टीप्लाई करनी है। अब देखो यहाँ पर minus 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 three time minus है, माइनस वन और माइनस टू की मल्टीप्लाई क्या हो जाएगी, two multiply minus three multiply four. Two और थ्री की मल्टीप्लाई यहाँ प्लस है और यहाँ माइनस है, क्या हो जाएगा माइनस सिक्स मल्टीप्लाई फोर। अब यहाँ माइनस है और यहाँ प्लस का फोर है, इन दोनों की मल्टीप्लाई ट्वेंटी फोर और साइन कौन सा आ जाएगा माइनस का। जे पार्ट है minus three multiply minus six multiply minus two multiply minus one, यहाँ सभी के साथ माइनस माइनस है। तो देखिए थ्री और सिक्स की मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस और माइनस क्या हो जाएगा प्लस सिक्स थ्री जा एटीन। यहाँ हम साथ में टू और वन की मल्टीप्लाई कर देते हैं, टू और वन की मल्टीप्लाई करेंगे क्या आ जाएगा टू, यहाँ पर भी प्लस का साइन आएगा क्योंकि माइनस और माइनस प्लस, थ्री और सिक्स की जो मल्टीप्लाई हमने की है तो यहाँ भी माइनस और माइनस प्लस, एटीन टू जा थर्टी सिक्स और प्लस का आएगा thirty six. Question number second है वेरीफाई द फॉलोइंग, हमने वेरीफाई करने हैं इसके सेकंड क्वेश्चन के पार्ट्स। ए पार्ट है eighteen multiply seven plus minus three equal to eighteen multiply seven plus eighteen multiply minus three. ये लेफ्ट हैंड साइड है, ये राइट हैंड साइड है। हमने प्रूव करना है, वेरीफाई करना है यहाँ पर कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों इक्वल हैं। तो चलिए हम सॉल्व करते हैं। यहाँ पर पहले 18 मल्टीप्लाई, हम लेफ्ट हैंड साइड पहले सॉल्व कर रहे हैं, 18 मल्टीप्लाई, अब यहाँ पर 7 प्लस फिर ब्रैकेट है माइनस थ्री, ठीक है, तो ब्रैकेट हटाएंगे तो क्या हो जाएगा प्लस और minus minus seven minus three, क्या हो जाएगा 18 मल्टीप्लाई सेवन माइनस थ्री फोर आ जाएगा। 18 को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आ जाएगा 72। अब इसका राइट हैंड साइड सॉल्व करेंगे, 18 multiply seven plus 18 multiply minus three, 18 को 7 से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आ जाएगा 126 प्लस 18 को माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पर माइनस है तो क्या आ जाएगा 54 और ये माइनस का आ जाएगा। अब 126 में से 54 माइनस करेंगे, कैसे 126 प्लस और माइनस, ये ब्रैकेट हटाएंगे तो माइनस हो जाएगा 126 माइनस 54, 126 में से 54 माइनस करेंगे तो 72 आएगा। अब देखो हमारा लेफ्ट हैंड साइड भी 72 आया था और राइट हैंड साइड भी, तो ये वेरीफाई हो गया, हम लिख देंगे हेंस वेरीफाइड। सेकंड क्वेश्चन का बी पार्ट है minus twenty one multiply bracket minus four plus minus six, right hand side में है minus twenty one multiply minus four plus minus twenty one multiply minus six, left hand side और ये राइट हैंड साइड है। पहले हम लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व करेंगे, माइनस ट्वेंटी वन मल्टीप्लाई माइनस फोर और minus six, minus four plus और माइनस क्या हो जाएगा? माइनस सिक्स। अब देखिए minus twenty one multiply minus ten, minus four और माइनस सिक्स माइनस टेन हो जाएँगे। यहाँ माइनस ट्वेंटी वन और यहाँ माइनस टेन, इन दोनों की मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा? टू हंड्रेड टेन, और साइन प्लस का आएगा, माइनस और minus plus. Right hand side solve करेंगे, minus twenty one multiply minus four plus minus twenty one multiply minus six. यहाँ देखिए माइनस ट्वेंटी वन और माइनस फोर की मल्टीप्लाई करेंगे, दोनों माइनस माइनस है तो आंसर किसमें आएगा? प्लस में, एट्टी फोर। अब यहाँ देखिए ट्वेंटी वन भी माइनस का है और सिक्स भी माइनस का है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस और माइनस प्लस वन ट्वेंटी सिक्स, दोनों प्लस प्लस के दोनों को ऐड करेंगे आंसर आ जाएगा टू हंड्रेड टेन। देखिए लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों इक्वल आए हैं तो ये वेरीफाई हो गया, हम लिखेंगे hence verified. Question number three का फर्स्ट पार्ट है, for any integer a what is the minus one multiply a equals to. Minus one और ए के मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? मतलब यहाँ पर ए कोई भी इंटीजर है, किसी भी इंटीजर की माइनस वन से प्रोडक्ट हम करते हैं तो आंसर क्या आएगा? माइनस में ही आएगा। यहाँ देखिए माइनस वन और ए की हम मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आ जाएगा? Minus a. सेकंड पार्ट है determine the integer whose product with minus one is. अब हमें ऐसा इंटीजर बताना है जिसके साथ माइनस वन की प्रोडक्ट करने पर ये आंसर आए हों, minus twenty one, thirty seven and zero. तो देखिए अब हम सोल्व करते हैं। ए पार्ट है, हम किसी भी इंटीजर को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या है? Minus twenty two. अब हमें यहाँ कोई भी इंटीजर लिखना है, कौन सा इंटीजर जिसको माइनस वन से मल्टीप्लाई करने पर माइनस ट्वेंटी टू आए। अब देखिए यहाँ पर ट्वेंटी टू यदि मैं लिखती हूँ तो ट्वेंटी टू को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे, आंसर क्या आएगा? Minus twenty two. B part है, यहाँ पर भी माइनस वन से मल्टीप्लाई करना है और आंसर क्या आएगा? Thirty seven. अब देखो यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर मैं नेगेटिव लूंगी, माइनस का ही लूंगी, तब आंसर पॉजिटिव में आएगा माइनस थर्टी सेवन। यदि माइनस थर्टी सेवन को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आ जाएगा थर्टी सेवन। सी पार्ट है, माइनस वन को किससे मल्टीप्लाई करें कि आंसर जीरो आए, तो यहाँ पर हम जीरो ही लिखेंगे, जीरो को माइनस जीरो को चाहे किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करो आंसर जीरो ही आएगा।
क्वेश्चन नंबर 4 है starting from minus one multiply five, write various product showing some pattern to show minus one multiply minus one equal to one. यहाँ पर हमें एक पैटर्न बनाना है और स्टार्ट कहाँ से करना है, माइनस वन मल्टीप्लाई फाइव से। ठीक है, तो यहाँ देखिए minus one multiply five equal to minus five. Next है minus one multiply four, minus one को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, आंसर क्या आ जाएगा, माइनस फोर। यहाँ पर देखिए माइनस फोर को हम माइनस फाइव प्लस वन की फॉर्म में लिख सकते हैं। माइनस का फाइव और प्लस का वन है, फाइव में से वन माइनस हो जाएगा, आंसर आ जाएगा माइनस फोर। नेक्स्ट है माइनस वन मल्टीप्लाई थ्री, यहाँ पर माइनस थ्री, माइनस थ्री को हम किस फॉर्म में लिख सकते हैं, माइनस फोर प्लस वन। यहाँ फोर में से वन माइनस हो जाएगा क्योंकि फोर माइनस का है और बड़ा है ये, इसमें से वन माइनस हो जाएगा, आंसर आ जाएगा माइनस थ्री। फिर minus one multiply two, minus two, minus two को हम माइनस थ्री प्लस वन की फॉर्म में लिख सकते हैं। फिर है minus one multiply one equal to minus one, इसको माइनस टू प्लस वन की फॉर्म में लिख सकते हैं। फिर है माइनस वन मल्टीप्लाई ज़ीरो, यहाँ पर ज़ीरो आ गया, तो देखिए minus one plus one, minus one plus one क्या आ जाएगा, ज़ीरो। उसके बाद minus one multiply minus one, क्योंकि क्वेश्चन में minus one multiply minus one तक हमें पैटर्न फॉलो करने को बोला था, तो माइनस वन माइनस वन की मल्टीप्लाई क्या आ जाएगी, वन। तो यहाँ क्या आ जाएगा, माइनस वन के बाद ज़ीरो, ज़ीरो प्लस वन तो वन आंसर आ जाएगा।